हेलो दोस्तों, welcome to Shiksha Yantra. Shiksha Yantra में मैं मनोज राघव आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको वादा किया था कि इस वीडियो में मैं आपको डिस्टेंस और Displacement से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज, कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स यहां पर आपको प्लान करके बताने वाला हूं। तो चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है हमारे पास में। पहला स्क्रीन पर आप देखेंगे आपको एक यहाँ फिगर बना हुआ है जिसमें आप देखेंगे ये रेक्टेंगुलर टाइप के पीस में ये जो, अ, हमारे पास ए टू बी है वो थ्री मीटर है, बी टू सी फाइव मीटर है, सी टू डी फिर से थ्री मीटर है, ये फाइव मीटर है। ये रेक्टेंगल हमारे पास बन गया। रेक्टेंगल बनने के बाद में इसने कहा object starts motion at A, वो ए से स्टार्ट करता है, गोस बी सी डी, फिर बी पे जाता है, सी पे जाता है, डी पे जाता है, again and came back to A, और वो ए पर आ जाता है। कहते हैं डिस्टेंस कितना कहलाएगा, यानी वो कहाँ गया, ए से बी पर गया, बी से सी पर, सी से डी पर, डी से ए पर, ए पर आ गया, उसका डिस्टेंस कितना कहलाएगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप देखेंगे तो डिस्टेंस कितना कहलाएगा, उसने ए से बी पर गया वो तो थ्री मीटर गया, फिर वो बी टू सी गया तो फिर वो कितना गया, फाइव मीटर गया, फिर सी टू डी पर गया क्योंकि डिस्टेंस की परिभाषा होती है, सी टू डी गया थ्री मीटर गया, और फिर वो डी टू ए गया तो कितना गया हमारे पास में, फिर से वो फाइव मीटर आया। तो उसने ओवरऑल जो एक्चुअल पाथ जो कवर किया वो कितना हो गया, फाइव और थ्री एट, एट और थ्री हमारे पास में कितना आया, एट और थ्री कितना होता है हमारे पास में <coughs> इलेवन, इलेवन और फाइव कितना हुआ सिक्सटीन। तो हमारे पास में ये सिक्सटीन मीटर आ गया। सिक्सटीन मीटर आने के बाद में हम ये कह सकते हैं कि डिस्टेंस हमारा कितना है, सिक्सटीन मीटर है। ठीक है, अगर वो इसी सिचुएशन में मुझसे Displacement पूछ रहा होता तो Displacement के लिए मैंने आपको बताया था शॉर्टेस्ट और स्ट्रेट होना चाहिए। ए से ए पर इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन जब सेम होती है किसी भी क्लोज पाथ में तो उस केस में Displacement कितना होता है, जीरो होता है। कितना होता है, जीरो। तो इस केस में अगर मुझसे Displacement पूछा जाता तो मैं जीरो बोलूंगा। चलिए आइए, आइए हम लोग क्या करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नेक्स्ट आंसर पर बढ़ते हैं। हमारे पास नेक्स्ट आंसर क्या है, इन द गिवन फिगर, फिर से वही फिगर है, फिगर भी वही पूछ ली है, ए से बी पर गया, बी से सी पर गया, सी से डी पर गया, डी से ए पर गया, कहने लगा Displacement बताओ यहां पर, तो Displacement मेरा क्या होगा, जीरो हो जाएगा। आपको दोनों चीजें समझ में आ गई। इन्हीं क्वेश्चन, इन्हीं प्रॉब्लम में अगर मैं एक दो और ड्राफ्ट करूं क्वेश्चंस को, मान लेते हैं कि कोई भी, अब इसका तो मुझे पता है जीरो आंसर है और इसका मुझे पता है सिक्सटीन आंसर है, पर मैं मान लेता हूं, अब मैं ब्लू इंक से लिख रहा हूं यहां पर, मान लेता हूं कि अभी और यहां पर क्या हुआ, ऑब्जेक्ट ए से बी पर गया, बी से सी पर गया और सी से फिर डी पर गया, यहां तक आया।
ए टू बी गया, बी टू सी गया और सी टू डी गया, डिस्टेंस कितना आएगा? थ्री फाइव थ्री, कितना हो गया? इलेवन, इलेवन मीटर। Displacement कितना होगा? Displacement कितना होगा? Displacement का मतलब स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा, एंडिंग पॉइंट ये रहा, स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट के बीच में सबसे छोटी और सीधी दूरी ये वाली है। Displacement कितना कहलाएगा? पांच मीटर कहलाएगा। Displacement बोलते हैं स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट में सबसे छोटी और सीधी दूरी को, ये पांच मीटर कहलाने वाला है। अगर मान लेते हैं कि ए से गया डी पर और डी से गया सी पर, डिस्टेंस बताओ, ए टू कहां गया डी पर और डी टू कहां गया सी पर, तो ये फाइव मीटर था, ये थ्री मीटर था, टोटल कितना हो गया एट। डिस्टेंस कितना आया? एट आ गया, एट मीटर आ गया। अगर मैं बोलूं कि नहीं जी इसमें Displacement बताओ ए टू सी, तो स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा, एंडिंग पॉइंट ये रहा, Displacement कितना कहलाएगा? ये वाला कहलाएगा, बीच वाला, ये कहलाएगा ए टू सी। अब Displacement कैसे निकालेंगे? हमें पता है पाइथागोरस लगता है, तो हमें पता है कि ए सी स्क्वायर जो होता है वो किसके बराबर होता है? C D square plus A D square के बराबर होगा। ए सी स्क्वायर मुझे पता नहीं है, सी डी स्क्वायर कितना है? थ्री स्क्वायर है, और ए डी कितना है? फाइव स्क्वायर है। ए सी स्क्वायर कितना आएगा? Nine plus twenty five, nine और ट्वेंटी फाइव को करेंगे तो क्या आएगा? ए सी स्क्वायर कितना आएगा मेरे पास निकल के, नाइन और फाइव को करेंगे, ट्वेंटी फाइव को करेंगे तो थर्टी फोर आएगा, और ए सी इक्वल टू कितना आएगा? थर्टी फोर का अंडर रूट आ जाएगा, थर्टी फोर का रूट आएगा। तो Displacement कितना कहलाएगा मेरे पास में इस वाले केस के अंदर में? Displacement कहलाएगा रूट में थर्टी फोर। फिर इसको और आगे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ठीक है। इन शॉर्ट आपको समझ में आया कि अगर ए से सी पर चाहिए तो मुझे पाइथागोरस लगानी पड़ गई। क्यों? क्योंकि मेरे को ये साइड पता थी, ये पता थी, 90 डिग्री का जहां एंगल होता है वहां आपने पढ़ा होगा कि हाइपोटेनियस को निकालने के लिए क्या करते हैं, पाइथागोरस का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरीके से Displacement हम यहां निकाल सकते हैं। चलिए आइए, डिस्टेंस और Displacement आपको क्लियर हुआ, मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से आया होगा। चीजों को और देखते हैं आगे। अब आगे उसने हमें बोला वेक्टर और Physical Quantities which possess. वेक्टर की परिभाषा क्या होती है? वेक्टर किन्हें कहते हैं? जिनके पास Physical Quantity तो होती होती है वो, उनके पास क्या क्या होता है? उनके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होने चाहिए। क्या होने चाहिए? मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों। आगे देखते हैं, जब कभी भी एथलीट क्या करता है, सर्कुलर रास्ते पर रन करता है और वो सेम पॉइंट पर पहुंच जाता है, तो उस केस में क्या होता है, उसका Displacement जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है उसका Displacement? जीरो। ये भी हमें पता है। और हमेशा ये नहीं, when athlete run on circular track reaches the same point, जब वो सेम पॉइंट पर पहुंच जाता है तो सेम पॉइंट पर पहुंचने के बाद में दो चीजें होती हैं, डिस्टेंस बड़ा होता है, Displacement छोटा होता है, हमेशा पता है, और Displacement क्या होता है, जीरो भी होता है। दोनों ही चीजें हो जाती हैं। भाई गोल रास्ते में घूमेगा, गोल रास्ते में घूमने के बाद उसी जगह पहुंच जाएगा, Displacement जीरो। और ये भी बात क्लियर है कि Displacement जीरो है तो Displacement छोटा होगा, डिस्टेंस हमेशा क्या होता है, बड़ा होता है। तो आपको ये भी क्लियर हो गया। आगे आते हैं, Displacement कौन सी quantity कहलाती है? Displacement कौन सी क्वालिटी quantity कहलाती है? आपको पता है Displacement में फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन दोनों इन्वॉल्व होते हैं, इसीलिए वो क्या कहलाती है? vector quantity कहलाती है। कौन सी quantity कहलाती है? vector quantity कहलाती है। आगे आते हैं, आगे देखते हैं। अब कुछ और क्वेश्चंस हैं मेरे पास, वो देखते हैं। एक ऑब्जेक्ट जो है <coughs> वो कुछ दूरी तय करता है और दूरी तय करने के बाद क्या उसका Displacement जीरो हो सकता है? अगर हो सकता है तो एग्जांपल बताओ। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर हाँ है, हाँ ऐसा हो सकता है। मैं दूरी तय करके आऊं और मेरा फाइनल पॉइंट और इनिशियल पॉइंट दोनों सेम हो जाए, क्या लोड है? एग्जांपल देखते हैं, देखो देखते हैं हम लोग। Yes, even when an object move through a distance it can have zero displacement. कब हो सकता है वो देखते हैं हम लोग। तो जैसे कि ए से मैं बी पर गया 30 किलोमीटर, 30 के बाद फिर से मैं वापस ए पर आ गया, ए से बी पर गया 30 और 30 के बाद में फिर मैं वापस आ गया, तो 30 और 30 मैंने डिस्टेंस कितना चला, अगर मैं देखूँगा तो मेरा डिस्टेंस कितना हो गया, ए टू बी पर गया 30 किलोमीटर, बी टू ए पर आया फिर से 30 किलोमीटर, डिस्टेंस कितना हुआ 60 किलोमीटर, Displacement कितना हुआ ए टू ए पर, और जब दोनों सेम होते हैं तो Displacement कितना होता है, जीरो होता है। क्लियर हो गया सिचुएशन। इस तरह से आपको ये आ गया समझ में अच्छे से। ए पर गया, ए से फिर वापस ए पर आ गया। तो ऐसे वाले केसेस में क्या होता है, Displacement जीरो हो गया, डिस्टेंस कुछ भी है। आगे देखते हैं, टोटल डिस्टेंस ट्रेवल दिखाया इसने, A B B A 30 30 60, displacement दिखाया, फाइनल पोजीशन इनिशियल पोजीशन दोनों सेम है, इसीलिए क्या कहलाएगा, Displacement जीरो कहलाएगा। आगे आते हैं, Displacement के लिए कौन सी सिचुएशन इसमें ट्रू है? Displacement कभी जीरो हो सकता है? यस हो सकता है। Both this statement are not true because एक, एक minute, it can not be zero. Which of the following is true for displacement? Displacement के लिए कौन सी वाली ट्रू है? Both of these statements are not true because reason देखो आप, its magnitude can be zero, its magnitude, its magnitude is either less than or equal to the distance traveled by. यानी हमें क्लियर हो गया कि डिस्टेंस जो होता है, अगर Displacement के लिए अगर मैं बात करूं तो यहां पर हम देखेंगे तो Displacement का जो मैग्नीट्यूड होता है वो क्या होता है कि जीरो हो सकता है। उसने कहा ना it can not be zero, displacement zero नहीं हो सकता, Displacement जीरो हो सकता है। एग्जाम्पल दिया ना, सेम जगह आ जाओ, तो इससे क्या क्लियर हो गया कि ऊपर की लाइन गलत है। दूसरा, its magnitude is greater than the distance travelled by the object. मैंने आपको पहले वाले वीडियोस में बता रखा है, पहले वाले मैंने आपको लेक्चर्स में बता रखा है कि Displacement डिस्टेंस के बराबर हो सकता है, Displacement डिस्टेंस से छोटा हो सकता है, क्योंकि उसकी परिभाषा ही क्या है, शॉर्टेस्ट एंड द स्ट्रेट।
Displacement distance के बराबर हो सकता है, Displacement distance से छोटा हो सकता है, Displacement जीरो हो सकता है, पर Displacement कभी भी डिस्टेंस से बराबर ऊपर बड़ा नहीं हो सकता। इस तरह से मुझे उम्मीद है कि डिस्टेंस और Displacement के कॉन्सेप्ट वाली वीडियो और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की वीडियो के थ्रू आउट आपको सब चीजें समझ में आई होंगी। जरूरतमंद लोगों तक जरूर पहुंचाएं। बेटा ये ncert की प्रॉब्लम्स हैं। Keep learning, keep practising, like, subscribe and share करना ना भूलें। मैं जरूर और जल्दी ही आपके पास आऊंगा नई वीडियो नए टॉपिक के साथ में। Keep learning, keep practicing.